दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों आज जो पेपर हुआ था आबकारी एवं प्रवर्तन सिपाही का, तो उसका सही आंसर की लेकर मैं आपके साथ हूं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। 100 क्वेश्चन है। जो लोग उत्तराखंड पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी इसी तरह का लगभग लेवल रहेगा, तो आप देखिए अंत तक। और बाकी जो लोग और एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आने वाले जो एग्जाम है कनिष्ठ सहायक है, जो और BDO BPDO के होने, उनमें थोड़ा और लेवल रहेगा। तो पेपर दोस्तों कुल मिला के आप देखिए अंत तक कि पता लग जाएगा जिनका था और जिनका नहीं था वो लोग ज़रूर देखें, जिनका था वो लोग तो देखेंगे ही देखेंगे, क्योंकि उनके कितने सही हो रहे हैं वो कमेंट में बता सकते हैं। बाकी इसकी जो कट ऑफ कितनी रहेगी उस पर बाद में बात करेंगे, अभी सिर्फ सीधे उत्तर बताऊंगा दोस्तों, ज़्यादा एक्सप्लेन भी नहीं करूंगा क्योंकि फिर बहुत लंबी वीडियो बन जाती है, फिर 100 क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, तुरंत सोचकर निर्णय लेने वाला कहलाता है। तो ये कहलाता है प्रत्युन्मति। ये दोस्तों कई बार पुराने एग्जामों में पूछा जा चुका है, तो ये बेहद आसान है, अगर आपने पढ़ा होगा तो वाक्यांश के लिए एक शब्द में तो आप आसानी से कर सकते थे। वही लाइन आपको बदल के दे दी गई। तुरंत सोचकर निर्णय लेने वाला, तो प्रत्युन्मति सही होगा। स्त्रीलिंग कौन सा है, इस तरह से पिछली बार भी एग्जाम में पूछा गया था, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तृष्णा। तो तृष्णा इनमें से स्त्रीलिंग है, बाकी द्विज, द्विज पक्षी और युगावतार, शिष्टाचार, ये सब पुल्लिंग है। अगला आकाश का पर्यायवाची नहीं है, तो आकाश का अभ्र, व्योम, अनंत। तो दृग ये जो होता है आँख का होता है, अगर आपने पर्यायवाची पढ़े होंगे तो आप आसानी से कर सकते थे इसको, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है ध्यानपूर्वक है, तो ध्यानपूर्वक दोस्तों यह है क्रिया विशेषण अव्यय, तो ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल इसका सही होगा। कैंची शब्द है, तो कैंची तो दोस्तों पिछली बार भी पूछा गया था, एक कोई एग्जाम हुआ था कनिष्ठ सहायक का किसी एग्जाम में, तो कैंची तुर्की भाषा का शब्द है। पिछली बार उर्दू पूछा गया था, उर्दू किस भाषा का शब्द है, तो उर्दू भी तुर्की भाषा का शब्द है, जो पिछली बार कनिष्ठ सहायक का एग्जाम हुआ था 1 दिसंबर को। अगला है दारुण शब्द का अर्थ है, तो दारुण का होता है भयंकर, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अनुवय में संधि है, तो अनुधन आई, तो ये ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भाषा के वे लघुत्तम सार्थक खंड जो शब्द के अंत में जुड़कर शब्दों का निर्माण करते हैं कहलाते हैं। तो अंत में जुड़ रहे हैं तो ये प्रत्यय हो जाएंगे, अगर प्रारंभ में जुड़ रहे हैं तो उपसर्ग हो जाएंगे, तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विविध भारती प्रसारण सेवा की शुरुआत कब हुई थी, तो ऑप्शन नंबर 1957 बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, कवित्री महादेवी वर्मा का जन्म कब हुआ था। दोस्तों ये पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था, वही रिपीट क्वेश्चन है। 23 मार्च 1907 को हुआ था। कई बुक में 1906 भी दिया है, अगर आप गूगल करेंगे तो 1907 आपको मिल जाएगा। 23 मार्च 1907 पिछली बार पूछा गया था। और गौरापंत शिवानी का भी पूछा गया था। तो इन जो भी हैं या कवित्री हैं या कवि हैं, तो इनके जन्म से भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अगला है आलोक।
आलोक का क्या होता है दोस्तों? उजाला होता है, तो उजाला अंधकार हो जाएगा, ऑप्शन सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है उड़ती चिड़िया पहचानना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका सटीक जो लग रहा है इनमें से तो ऑप्शन नंबर ए की तरफ जाएंगे तो ये ज़्यादा सटीक बैठता है, रहस्य की बात जानना। अगला है व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है, तो व्यक्तिवाचक संज्ञा रामायण है, दिल्ली है, यमुना है, तो किताब हो जाएगी, किताबों की पूरी जाति हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अनुशासन शब्द है तो अनुशासन हो जाएगा दोस्तों, यौगिक शब्द हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला है दाजू, दाजू रचना है, ये भी शेखर जोशी की है, आपने पढ़ा होगा दाजू, कई बार बुक में आसानी से मिल जाता है, दाजू बहुत फेमस है, शेखर जोशी। अगला है वह मनुष्य नहीं देवता है मैं वह है, तो वह जो हो जाएगा वो हो जाएगा पुरुषवाचक, ये अन्य पुरुष वाचक में पुरुषवाचक सर्वनाम के अंदर उसमें आता है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है हमारा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, चमाचम शब्द है। चमाचम शब्द हो जाएगा, ये हो जाएगा आगत शब्द, जो देश में जन्मते हैं तो उस तरह के शब्द आगत शब्द, तो चमाचम हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है मोहन एक अच्छा खिलाड़ी होते हुए भी पढ़ने में तेज है, तो यह है दोस्तों मिश्र वाक्य, तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सटीक बैठता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हिंदी को भारत में राजभाषा होने का गौरव प्राप्त हुआ है, तो हिंदी भारत की राजभाषा कब बनी थी? तो 1900, ऑप्शन के हिसाब से 1950 की तरफ हम जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी की तरफ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है मोहन ने केला और संतरा खाया, तो यह वाक्य किस तरह का है? तो कोई आदेश नहीं है, कोई प्रश्न नहीं है, निषेध भी नहीं है कि इसमें कोई मना कर रहा हो, तो ये विधिवाचक वाक्य हो जाएगा। तो ये थे हमारे हिंदी का क्वेश्चन। हिंदी अगर आपने पढ़ी होगी तो दोस्तों आप 18 प्लस इसमें आसानी, 18 तक आप आसानी से कर सकते थे। बाकी जिन्होंने नहीं पढ़ी है तो जिनकी उतनी अच्छी नहीं है तो 15 प्लस आपने आसानी से कर लिए होंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है उत्तराखंड राज्य में किस वर्ष पर्यटन वर्ष घोषित किया गया था? तो 2001 और 2015 को, तो ऑप्शन नंबर सी की तरफ जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है निम्न में से क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है, तो इसमें से अभ्यारण्य पूछा है आपसे सेंचुरी, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा केदारनाथ पशु विहार। तो ये मैंने आपको जो उत्तराखंड पुलिस के लिए अभी मैं वीडियो दे रहा हूँ दोस्तों उसमें भी दिया था। तो केदारनाथ है 957 वर्ग किमी में 2 जिलों में फैला हुआ, बाकी डिटेल में बाद में बात करेंगे। अगला है उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है, तो एंग्लो इंडियन समुदाय से अभी 2022 तक रहेगा, उसके बाद अब समाप्त कर दिया गया। अगला है पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया था, तो पानीपत का प्रथम युद्ध कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है दोस्तों, पुराना रिपीट क्वेश्चन है। तो 21 अप्रैल 1926 को होता बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी दोस्तों क्वेश्चन रिपीट है। साइमन कमीशन भारत पहुंचा था 3 फरवरी 1928 को पहुंचा था। ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा इसका। गठन हुआ था 27 में। उत्तराखंड में कामेट शिखर की ऊंचाई है, तो कई बार दोस्तों कामेट, पंचाचूली, नंदा देवी कई बार ये सब पूछे जाते रहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए बी हमारा बिल्कुल सही होगा, 7756 आप याद रख सकते हैं। नंदा देवी पश्चिमी की 7817, ये आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड के किस जिले में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो वन क्षेत्र ऑप्शन के हिसाब से देखा तो उत्तरकाशी में सबसे ज़्यादा हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में आबकारी व्यवस्था किसने आरंभ की थी? तो आबकारी हो जाएगा option number A, George William Traill. आबकारी, पटवारी सब ये सब ट्रेल साहब को ही जाता है। अगला है, उत्तराखंड में नमामि गंगे कार्यक्रम कहाँ शुरू हुआ था? तो इसका है हर की पौड़ी। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में बेलमती चौहान और हंसा धनाई मानी जानी जाती है। तो यह उत्तराखंड राज्य आंदोलन के शहीद के रूप में, अगर आपने परीक्षा वाणी पढ़ी है तो उसमें आपको मिल जाएगा स्टार्टिंग में। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष साक्षरता दर है। तो ये ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, 82.14%। अगला है, टिहरी बांध की ऊंचाई है, वही दोस्तों कई बार पुराना क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही होगा, 260.5। अगला है, गोरखों ने गढ़वाल पर प्रथम आक्रमण कब किया था? तो 1791 किया था, लंगूरगढ़ की संधि भी उस समय हुई थी। अगला है, गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई थी। तो ये 1699 में की गई थी, ऑप्शन डी में है, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी। तो राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना 1983 में हुई थी, मैंने बहुत जल्दी इस पर वीडियो दिया था आपको। अगला क्वेश्चन है, भारत में पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है। तो इसमें से हो जाएगा पूर्वी घाट का हो जाएगा महेंद्रगिरी, इसकी ऊंचाई 1501 के आसपास है, और अगर पश्चिमी घाट की तो अनाईमुड़ी ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सन 1990 के लिए कौन सा कैलेंडर है? जो सन 1990 के लिए कैलेंडर वही है जो है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D, option number D 1996 के लिए। स्कंद पुराण में नंदन कानन किस बुग्याल को कहा गया है? नंदन कानन ये फूलों की घाटी को कहा गया है, फूलों की घाटी, नंदन कानन, फ्यूडर पार्क, बहुत कुछ। संविधान संशोधन के प्रावधान का वर्णन भारतीय संविधान किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये भी जो ऊपर वाला क्वेश्चन था नंदन कानन, और ये भी पुराना क्वेश्चन है, वही रिपीट हो गया, तो अनुच्छेद 368 में। अगला क्वेश्चन है प्रश्नवाचक चिन्ह के स्तंभ। तो ये रीजनिंग है दोस्तों, और ये कुछ नहीं, बस इनके उल्टे क्रम देख सकते हैं, जैसे ए का जेड होता है, बी का वाई होता है, सी एक्स होता है, बस आपको उल्टे क्रम से इसे लिखते जाना था। DW दूध वाला, EV evening, FU फू, GT grand truck, तो H आएगा, HS high school आ जाएगा, तो IR Indian railway. तो इस तरह से यहाँ आप याद कर सकते थे, बिल्कुल आसान था। दूनागिरी ग्लेशियर स्थित है, तो दूनागिरी ग्लेशियर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चमोली में। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण बैंक नाबार्ड, तो कई बार पूछा गया दोस्तों, ये दूनागिरी ग्लेशियर भी कई बार पूछा गया। ये 12 जुलाई 1982 को ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कई बार दोस्तों हर बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, एवरग्रीन क्वेश्चन है, तो एसएससी हो या कोई एग्जाम हो तो ये अक्सर पूछा जाता है। उत्तराखंड में मंत्रिपरिषद सहित मुख्यमंत्री, उत्तराखंड मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित अधिकतम मंत्री हो सकते हैं, तो अधिकतम 15% हो सकते, तो 12 ये सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक आकृति जो निम्न श्रृंखला में जारी रखे हुआ है। अब दिखने का जिन लोगों ने रीजनिंग उनकी अच्छी नहीं है तो दिखने में काफ़ी लोगों को टफ लग सकता है, पर बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है, आप इसको समझ सकते हैं। एक तो आप HLP इस तरह से कर सकते हैं, H 8 पर होता है, L 12 पर होता है, P होता है हमारा कितने पर, 16 पर, तो 16 4 4 4 4 बढ़ रहा है तो अगला हो जाएगा T। तो इस तरह से आप कर सकते थे। अगर आप नीचे से करना चाहें, C 3 पर होता है, F 6 पर होता है, ये 3 यहाँ पर +3 हुआ और 2 जुड़ गया। अब यहीं पर G 7 पर होता है और J होता है 10 पर, 7 7 और 3 10 और 10 2 12, तो 3 नीचे जुड़ा है 2 ऊपर जुड़ा है। N होता है हमारा कितने पर, नहीं सॉरी K J K होता है 11 पर, N होता है 14 पर, 3 जुड़ा और 2 हो गया, तो T यहाँ आ गया, तो T एक ही ऑप्शन में, तो T एक ही ऑप्शन में हमारा ऑप्शन सी में, वो होता है 15 पर, 15 और 3 18, 18 और 2 20, तो ऑप्शन सी। पूर्वी रामगंगा नदी का उद्गम होता है तो नामिक ग्लेशियर, तो पिथौरागढ़ में, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, एशियन जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप 2018, तो ये लक्ष्य सेन जिनका संबंध है अल्मोड़ा से। अगली बार लक्ष्य सेन का संबंध किस जनपद से है, अल्मोड़ा, देहरादून, इस तरह से ऑप्शन बन सकता है, तो लक्ष्य सेन आपको अल्मोड़ा याद रखना है। हड़प्पा सभ्यता में पुरातत्वविदों को किस स्थान पर जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है, तो वही पुराना क्वेश्चन है, कालीबंगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में होम रूल लीग की स्थापना हुई थी, कई बार पूछा जा चुका है, 1914 में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है, कई बार पूछा जा चुका है, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, बद्रीनाथ मंदिर के निर्माण के लिए किस कत्यूरी शासक ने भूमि दान दी थी। अगर पद्मदेव होता तो पद्मदेव भी सही करते, तो ललित सूर्यदेव करेंगे हम इसमें, ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, फॉरेस्ट गार्ड में पूछा गया था, तो ये हो जाएगा चंपावत। झिलमिल ताल चंपावत में, तो उधर श्यामला ताल पूछ लिया गया था, तो झिलमिल ताल इसमें पूछ लिया गया। ये अगला क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना था, 5 4 9, 9 3 12, 12 2 14 सबको जोड़ो और एक 14 का स्क्वायर 196 आप समझ गए होंगे, 324 18 का होता है। बाकी आप 10 तक या 20 तक स्क्वायर जितने भी आप याद रख सकते हैं, और 10 तक आप क्यूब जरूर याद रखें, 10 का क्यूब इतना आपको बहुत रीजनिंग में हेल्प मिल जाती है। तो ये 18 बन रहा है, 7 2 9, 9 3 12, 12 6 18, 6 4 10, 10 9 19, 19 और 3 22, तो 22 का होता है 484, बेहद आसान था। अगला क्वेश्चन है, एक पुरुष का परिचय कराते हुए महिला ने कहा कि इसकी माता मेरे पिता की इकलौती पुत्री है, तो पुरुष महिला से किस प्रकार संबंधित है। तो इसका हो जाएगा दोस्तों एक पुत्र आएगा, ये आ जाएगा पुत्र, तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, मेमोरी में किसका उपयोग डाटा को स्थायी संग्रह करने के लिए किया जाता है, तो ये सेकेंडरी मेमोरी होता है, ऑप्शन सी। नंदा देवी के निकट कौन सा ताल है, तो बेनी ताल है। सुरवती ताल रुद्रप्रयाग में है।
अगला क्वेश्चन है, पुडुचेरी की प्रथम महिला पुलिस महानिदेशक कौन थी? तो यह है सुंदरी नंदा, तो सुंदरी नंदा। अगला क्वेश्चन है, सिमलीपाल जीवमंडल नीचे, तो फॉरेस्ट गार्ड में भी शायद ये आया हुआ था, तो उड़ीसा में है। अगला क्वेश्चन है, ये प्रश्नवाचक चिन्ह रीजनिंग भी बेहद आसान पूछी की थी, तो 11 नंबर 99, 99 में से 10 गया 89, आप अपने आप ही दिख रहा है। अगर आपको ये थोड़ा टफ लग रहा है तो 13 दशा में 130, 110 घटाइए, 12 12 में 144, 12 का स्क्वायर होता है, 10 घटाएंगे तो 134, बेहद आसान था। परायदीपी भारत की सबसे लंबी नदी, कई बार पूछा जा चुका है, गोदावरी। अगला क्वेश्चन है, कौन सी मेमोरी सबसे तेज है? तो ये कनिष्ठ सहायक किसी एग्जाम में उत्तराखंड के पहले आ चुका है, कैश मेमोरी होती है, पुराने पेपर आपने देखे होंगे तो आप बिल्कुल आप कर सकते थे। मेघदूत का कुमाऊनी पद्यों में अनुवाद किसने किया था? तो इसका हो जाएगा लीलाधर जोशी, तो ऑप्शन ए में है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खाड़ी देश ने होप मिशन को सन 2021 में मंगल पर भेजने की घोषणा की है? तो ये ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा हमारा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से गांधी के सामाजिक विचार संबंधित है। तो इसमें दोस्तों अगर अस्पृश्यता निवारण, सांप्रदायिक एकता, महिलाओं की दशा सुधार, तो आपको बिना अगर नहीं भी आ रहा हो तो एग्जाम में आपने नहीं भी पढ़ा हो तो आप इस तरह से एग्जाम में ऑप्शन डी कर सकते हैं, उपयुक्त सभी। अगला है फुटबॉल, देहरादून फुटबॉल अकादमी की स्थापना हुई थी, तो ये 2011 में हुई थी, ये भी परीक्षा में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? तो सीमेंट। सीमेंट। पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? उदयन ने की थी, कई बार एग्जाम में पूछा गया। 67 क्वेश्चन आप देख लीजिएगा दोस्तों, अभी मैं बाद में बता दूंगा। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या, तो ये कई बार एग्जाम में ये भी पूछा गया था, तब से 2011 से एक दो बार तो शायद पूछा ही गया है, तो देहरादून। अगला, कंप्यूटर में फायरवॉल का उपयोग किया जाता है, तो ये सुरक्षा के लिए किया जाता है, सिक्योरिटी, ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। बद्रीनाथ मंदिर को विभाजित किया जाता है, तो कई जगह 4 भी, पर ज़्यादा सटीक इसका 3 है, ऑप्शन सी। काठगोदाम किस नदी के तट पर है? तो काठगोदाम में गोला हो जाएगा, ऑप्शन डी। काठगोदाम हल्द्वानी अगर आता है तो। उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, कम से कम 3 या 4 बार अभी तक पूछ लिया गया होगा ये, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। कांचीपुरम किस वंश की राजधानी थी, ये भी पूछा जा चुका है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका, पल्लव वंश की। अगला, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो नहीं है पूछ लिया गया था, अब कई लोगों को लगा कि वो थोड़े कंफ्यूज थे, उन्होंने ऑप्शन डी कर दिया, सभी सुमेलित है, उनको समझ नहीं आया। अब इसमें प्रैक्टिस की बात रहती है, तो खटीमा कांड 1 सितंबर 1994 को हुआ था, रामपुर तिराहा कांड 2 अक्टूबर 1994 को हुआ था, मसूरी कांड 2 सितंबर हुआ था, 2 सितंबर 1994। तो इसका सुमेलित नहीं है पूछा है तो नहीं ऑप्शन सी हो जाएगा, ना कि आप कुछ लोग डी करके आए। मानसरोवर यात्रा उत्तराखंड के किस स्थान में प्रवेश करती है?
ये क्वेश्चन दोस्तों चाहे एसएससी हो, रेलवे हो या कहीं हो, कुछ हो, तो ये क्वेश्चन उत्तराखंड में भी अब कम से कम 5 से 7 बार या ज़्यादा बार अभी तक पूछा जा चुका होगा। अगर बात करें तो ज़्यादा ही पूछा जा चुका होगा। तो लिपुलेख दर्रा तो बेहद आसान था, वही परिभाषा बदल के हर बार पूछ लिया जाता है, तो ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, किस देश में हाइड्रोजन चलने वाली पहली ट्रेन सितंबर 2018 में लॉन्च की? तो पुराना करंट अफेयर का पूछ लिया गया था, तो जर्मनी था। क्योंकि दोस्तों ये पेपर पहले ही बन चुका था, जिसमें 2020 के भी उतने करंट अफेयर देखने को नहीं मिले या आए ही नहीं है, तो पेपर पहले ही बन चुका था शायद, ताकि क्योंकि एक तो लॉकडाउन लग गया, तो वही पेपर आपके सामने है। सुनामी किस भाषा का शब्द है? तो कई बार रिपीट क्वेश्चन है, तो ये जापानी का। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, ये भी रिपीट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका, तो 24 दिसंबर हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से 27 अप्रैल 2017 को उत्तराखंड में किस शहर को महानगर घोषित नहीं किया गया था? तो ये ऋषिकेश हो जाएगा, बाकी हल्द्वानी ये सब किया गया था। अगला है उत्तराखंड भारतीय गणतंत्र का राज्य है, तो ये भी कई बार पूछा गया है, तो 27वां हो जाएगा। एक बार पूछा गया था भारत का 26वां राज्य है, इस तरह से पूछ लिया गया था, तो छत्तीसगढ़ था। तो इस तरह से ऑप्शन दे देता है आयोग। उत्तराखंड के छठे राज्यपाल तो के के पॉल हो जाएगा, सातवीं बेबी रानी मौर्य है। बाकी डिटेल में मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ आजकल। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं का सबसे प्राचीन मेला। प्राचीन पूछ लिया गया तो जलजेबी कर सकते थे, जलजेबी है नहीं तो जलजेबी लगभग धाराचूला मुनस्यारी अगर ऑप्शन में तो पिथौरागढ़ में जाएंगे तो ऑप्शन डी लग रहा है। बाकी बागेश्वर फिर 1921। भारत में कर्क रेखा नहीं गुजरती तो गमचा झार पर इधर तो ये उड़ीसा आ जाएगा हमारा इसमें। बाकी इस तरह से अगर आप मैप देखेंगे तो बीचों बीच से इस तरह से आप ले सकते हैं, जितने भी राज्य पड़ेंगे आप इस तरह से आप 8 राज्य हैं आप देख सकते हैं। ये गंगानी तप्तकुंड तो ये गंगोत्री में है, तो गंगोत्री उत्तरकाशी हो जाएगा, ऑप्शन ए बिल्कुल सटीक उत्तर हो जाएगा हमारा। अगला है डांगला, डंगरीला, नेलंग, लमलंग क्या है? तो ये सब दर्रे हैं। जैसे पिछली बार वीडियो के में आया था कि जुआरी क्या है, एक नदी का नाम, एक चिड़िया का नाम, नहीं पता नहीं, इस तरह से ऑप्शन थे। तो एक नदी जो कि गोवा में बहती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्न में से कौन निर्णय करता है कि धन विधेयक है या नहीं? तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ये हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन डी में है लोकसभा अध्यक्ष। कई बार उत्तराखंड के एग्जाम में, बहुत से एसएससी के एग्जाम में ये पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने किस सन में गोरखा शासकों को उत्तराखंड में परास्त किया था? तो 1815 में, 1815 में ऑप्शन बी हो जाएगा। कोटेश्वर बांध का निर्माण किस नदी पर? तो भागीरथी नदी पर। ये 400 मेगावाट की ये परियोजना है, 400 मेगावाट की। अगर अगली बार एग्जाम में आता है तो आप बिल्कुल याद रखेंगे। अनंतपाल का धारशील शिलालेख किस वंश? तो धारशील एक ही है, तो अनंतपाल तो ये पवार हो जाएगा, तो ये भी बेहद आसान था। अगला है, मौलिक कर्तव्यों का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया था? तो 51 का क हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, विश्व के किस देश को लोकतंत्र का घर कहा जाएगा? अगर देखें तो इसमें से ज़्यादा सटीक ऑप्शन लगता है मेरे को ऑप्शन सी की तरफ, यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला है, निम्नलिखित में से किसका उल्लेख भारतीय संविधान की प्रस्तावना में नहीं है? सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक न्याय, इसकी बात की गई तो धार्मिक न्याय की बात इसमें नहीं की गई है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। काशीनाथ ने काशीपुर नगर की स्थापना की थी, तो ये 1639 हो जाएगा। काशीनाथ शायद ये बाज बहादुर चंद का कुछ उस समय, क्योंकि 1638 से 1678, तो ये उस समय ही था। अगला क्वेश्चन है, 25 जून 2004 से 15 मई 2004 तक दोनों दिनों में शामिल है, कुल कितने दिन होंगे? तो इसमें दिन निकालेंगे तो दोस्तों 112 आ रहा है, तो आप निकाल सकते हैं। अगला है, उत्तराखंड ने राज्य में अटल आदर्श ग्राम योजना किस वर्ष प्रारंभ की? तो 2009-10 था, तो ज़्यादा सटीक इसमें से ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, निम्न कार्यों में से कौन सा केंद्रीय बैंक का कार्य नहीं है? तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों उत्तराखंड के, मैंने अगर आपने पुराने पेपर देखे होंगे तो ये लोगों से जमा प्राप्त करना, तो इस तरह से अलग परिभाषा बना के इसमें पूछ लिया गया, बाकी पिछले पेपर में अलग तरह से मिलेगा। बाकी नोट नहीं करता पूछा है तो नोट निर्गम ये है, सरकार का बैंकर है, अंतिम ऋणदाता ये है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रकाशित मानव सूचकांक HDI सम्मिलित करता है, तो ये प्रति व्यक्ति आय हो जाएगा। आपने RO या कोई और पेपर में ये मेरे को याद आ रहा है कि ये पूछा जा चुका है पहले। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में राज्य शैक्षिक पुरस्कार योजना कब शुरू हुई? तो शैलेश मटियानी जी के नाम पर दिया जाता है, तो ये 2009 में है, वही परीक्षा आसानी से मिल जाएगा। VGA का पूर्ण रूप है तो वीडियो ग्राफिक्स एरे, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला है, भारत में मेक इन इंडिया की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुआ था 25 सितंबर 2014 को। तो ये थे दोस्तों पूरे क्वेश्चन। बाकी बहुत जल्दी मेरिट पर वीडियो लाऊंगा आपके लिए, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you friend, thank you so much.